नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताएंगे जो आपके शरीर की 80 बीमारियों का काल है। घुटनों का दर्द हो या आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या हो या फिर दिल के रोग हो या Fatty Liver की समस्या हो, ये बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी। और दोस्तों ये सामग्री भी आपको अपने घर में ही मिल जाएगी, इसको आपको कहीं से बाहर से लाने की जरूरत नहीं है। बस आप ये जान लीजिए कि आपने इसका प्रयोग करना कैसे है और इसके आपके लिए क्या-क्या फायदे हैं। दोस्तों लौंग, इलायची, काली मिर्च और अदरक ऐसे मसाले हैं जो खाने का स्वाद ही नहीं बढ़ाते बल्कि आपकी सेहत को भी बेहतर बनाने का काम करते हैं। यदि आप इनका सही तरीके से प्रयोग करते हैं तो आप अपने शरीर की हर बीमारी का इलाज अपने घर पर ही कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको long khane ke fayde के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि आपको लौंग का सेवन कैसे करना चाहिए यदि आप भी चाहते हैं कि ये लौंग आपके शरीर की सारी बीमारियों को चूस जाए। दोस्तों लौंग में एंटी माइक्रोबाइल और एंटीवायरल गुण होते हैं जो आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करते हैं। तो आइए जानते हैं कि कैसे काम करती है लौंग आपके शरीर को निरोगी बनाने के लिए। दोस्तों लौंग में कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं जिनमें iron, phosphorus, magnesium, calcium, folate, fibre, vitamin, zinc, copper, selenium, thiamine, sodium, manganese, potassium, carbohydrate और एंटीऑक्सीडेंट शामिल हैं जो आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करते हैं। दोस्तों चाहे आपको सर्दी जुकाम जैसी बीमारी हो या फिर कोई इन्फेक्शन डिजीज हो, आपको लौंग का सेवन करना चाहिए। इन सब में लौंग आपके लिए बेहद कारगर तरीके से काम करती हैं। दोस्तों हमारा शरीर तभी स्वस्थ रहेगा जब हमारा पाचन सही होगा। पाचन तंत्र भोजन को ऊर्जा में बदलकर हमारे शरीर को पोषण देता है, जिससे कि हमारे शरीर को ताकत मिलती है बीमारियों से लड़ने के लिए, काम करने के लिए। और पाचन तंत्र ही इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है। पाचन क्रिया कमजोर हो जाने पर हमारे पेट से संबंधित बीमारियों का हमें सामना करना पड़ता है। यदि हम नियमित रूप से लौंग का सेवन करते हैं तो लौंग आपके पाचन एंजाइम के स्राव को उत्तेजित करती है, जिससे पाचन को सुधारने में मदद मिलती है। लौंग गैस्ट्रिक जलन, अपच, कब्ज और मतली जैसी समस्याओं का भी निदान करती है। इसलिए यदि आप अपने पाचन को सही करना चाहते हैं जिससे कि आपको कब्ज, गैस, एसिडिटी की कोई समस्या न हो और आपका शरीर भी बहुत सारी बीमारियों से बचा रहे, तब आपको हर रोज लौंग का सेवन करना चाहिए। दोस्तों हमारा लीवर यदि सही तरीके से काम करेगा तब हम भी प्रॉपर रूप से वर्क करेंगे, क्योंकि हमारे लीवर का स्थान हमारे शरीर के सभी अंगों में सबसे महत्वपूर्ण है। दोस्तों हमारा लीवर हमारे शरीर का इंजन है। जब हमारा इंजन सही तरीके से काम करेगा तभी हमारा शरीर भी सही तरीके से काम करेगा। इसलिए आपको अपने लीवर को सही करने के लिए और फैटी लीवर जैसी बीमारियों का इलाज करने के लिए लौंग का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि लौंग में एंटीऑक्सीडेंट की उच्च मात्रा होती है जो अंगों को विशेष रूप से लीवर को मुक्त कण के प्रभाव से बचाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। लौंग का अर्क अपने हेपेटोप्रोटेक्टिव गुणों के कारण इन प्रभावों का सामना करने के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। दोस्तों, यदि आपका लीवर सही होगा तब वो ग्रोथ हार्मोन बनाएगा और वो हार्मोन आपके पूरे शरीर को सही करने का काम करेगा, आपकी त्वचा को ग्लो कराएगा, यानी हर अंग की सुरक्षा के लिए काम करेगा। यदि आप अपने शुक्राणुओं की गुणवत्ता में सुधार चाहते हैं तब आपको लौंग का सेवन करना चाहिए, क्योंकि लौंग इसमें बेहद कारगर दवा है। दोस्तों, डायबिटीज से बचने के लिए हमें अपने खाने पीने की आदतों में सुधार करना होता है। यदि आप डायबिटीज को कंट्रोल करना चाहते हैं तो इसमें भी लौंग बहुत महत्वपूर्ण है। एक तो लौंग में उच्च मात्रा में फाइबर होता है जो आपकी डायबिटीज लेवल को कंट्रोल करने का काम करती है। दूसरा, ये आपके शुगर को पचने की गति को धीमा कर देती है, जिससे कि आपका ब्लड शुगर लेवल नहीं बढ़ता और आपका शुगर लेवल हमेशा कंट्रोल में बना रहता है। यदि हमें छोटी-मोटी बीमारियों से बचना है तो हमें अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत करना होगा और आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में लौंग बहुत महत्वपूर्ण दवा है, क्योंकि यदि आप लौंग का प्रयोग करते हैं तो इससे आपके शरीर को संक्रमण से लड़ने की शक्ति मिलती है, जिससे आप छोटी-मोटी बीमारियों के शिकार नहीं होते। यदि आप मोटापे से परेशान हैं तब भी लौंग आपके लिए बेहद कारगर दवा है, क्योंकि लौंग का उपयोग करके आप अपने मोटापे को कंट्रोल कर सकते हैं। लौंग में उच्च मात्रा में फाइबर होता है, जिससे आपका पेट देर तक भरा रहता है और आपको जल्दी जल्दी से भूख नहीं लगती, जिससे आप अधिक खाना खाने से बच जाते हैं। दोस्तों, लौंग में भरपूर मात्रा में यूजनॉल पाया जाता है, जो पेट से जुड़ी बीमारियों से राहत दिलाने के साथ-साथ आपके स्ट्रेस लेवल को भी कम करती हैं। इसलिए यदि आप रात को सोते समय गुनगुने पानी के साथ लौंग का सेवन करते हैं तो इससे आपको बेहद अधिक फायदा होता है। लौंग आपको सर्दी खांसी से बचाएगी, डायबिटीज से बचाएगी, सूजन को कम करेगी और इम्यून पावर को बढ़ाएगी। तो देखा दोस्तों, लौंग कितनी कारगर है आपके शरीर के लिए। अब ये बात आती है कि आपको लौंग का सेवन कैसे करना चाहिए। दोस्तों, इसके दो तरीके हैं। या तो आप लौंग का सेवन सुबह खाली पेट कर सकते हैं एक गिलास गुनगुने पानी के साथ। आप दो लौंग लीजिए, उनको ऐसे ही चबाकर खा लीजिए, उनका पाउडर बनाकर आप उनका सेवन कर लीजिए। आप एक से दो लौंग का सेवन कर सकते हैं और आप रात को सोते समय भी लौंग का सेवन कर सकते हैं। रात को सोते समय भी आपने क्या करना है, एक से दो लौंग का सेवन आपने हल्के गुनगुने पानी के साथ करना है। इससे आपको anidra की समस्या नहीं होगी, क्योंकि आपका स्ट्रेस लेवल दूर होगा, जिससे आपको नींद अच्छी आएगी। लौंग आपकी नींद आने की गुणवत्ता में सुधार करती है। तो दोस्तों, देर किस बात की है, यदि आप भी बीमारियों से बचना चाहते हैं तो आज से ही लौंग का प्रयोग शुरू कर दीजिए। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।